Hello friends, Welcome to my study feed of physical education channel दोस्तो, मैं लेकि आई हूँ अग के लिए योगा से लिए अग लिए योगा से लिए वोल्लाइन और कोस्टेंज यह पार्ट नमर्ट नमर्ट तु है वोल्लाइन कोस्टेंज का योगा से लिए लिए दोस्तो सब्सक्राइब करते हैं और कोस्तो में दोस्तो मैं आपके लिए प्रैक्टिस करा भी रही हूँ तो चलिए चलते हैं समय नष्ट न करते हूँ प्रश्णों की तरफ कोस्तो में दोस्तो किस महापुरुस ने कहा है कि संसार सागर से पार होने की युक्ति को ही योग कहते हैं तो इस बात को कहे हैं कि संसार सागर से पार होने की युक्ति को ही योग कहते हैं योग विसिष्ट ने कहा है नेश्ट है योग किस देश की सबसे प्राचिंतम विधा है तो भारत देश की है भारत देश की योग यह सबसे प्राचिंतम विध्या है नेश्ट है महसी पतंजरी ने योग दरसन में 195 योग सुत्रों की वचना की है जिन्हें कि चार अध्यायों में बाटा गया है तो दूस्तों महस्य पतंजली न योग दर्सन के रिषना किया है यह भी याद रखिएगा और उन्हें उसमें एक सो पंचानमें योग सुत्रों के रिषना किया है और उनके 105 में योग सुत्रों को चार भागों में बटा गया है समाधिपाग, साध्नापाग, दिभोतिपाग या कैवलनेपाग नेश्ट हानिय रोग में लागदायक आसन है तो दोस्तो हानिय रोग में धरुदा आसन आपका लागदायक होता है नेश्ट है रक्त चाप में कौन सा आसन सबसे लागद है तो रक्त चाप में सवासन सबसे अच्छा लागद है नेश्ट है पदमासन, पवनमुक्तासन, भुदेंगासन, सलभासन, मुखी रोप से किस रोग से में लागकारी है तो इस सभी पेट की विमारियों में लाबकारी है पदमासन, पौनमुक्तासन, भजंगासन, सलभासन इस सभी पेट की विमारियों में लाबकारी है निश्ठे धनुवासन, सलभासन, सुरिनमस्कार, आसन मुखिता किन रोगों में फाइदा पहुचाती है तो दोस्तो धनवासन, सलभासन, सुरी नमस्कार ये सबी मधूमे रोग में फाइबा पहुचाती है निश्ठी प्रणयाम की मुखतक कितनी क्रियाएं होती है दोस्तो तो प्रणयाम का मतलब ही होता है सांसों पर नेदर करना तो इसमें तीन क्रिया होती है नेश कोसरे प्रायाम में मुखत कौन सी तीन क्रिया होती है दोस्तों तो वे तीन क्रिया होती है पूरक, कुमख और रेचक पूरक का मतलब होता है सांस को अंदर खीचना कुमख का मतलब होता है सांस को अंदर रोकना रेचक का मतल होता है स्वास को बाहर निकालना नेश्ट दोस्तों प्रायाम में स्वास को खिचना कहलाता है तो दोस्तों स्वास को खिचना कहलाता है पूरग क्या कहलाता है पूरग नेश्टों प्रायाम में भरे हुए स्वास को भीतर ही रोकना क्या कहलाता है किया कराता है कुंभका नेश्टा स्वास को बाहर निकाला क्या खेलाता है तो यह रेन्चेट डालता है कि मिश्डी ब्रयां की अंतरगत पूमदक के कितने भियद माने गए हैं तो अब कुमदक का भियद मोने गए है नेश्ठा प्रवयान के अत्रित सटकर्म कितनी क्रियाय मानी गई है तो दोस्तों सटकर्म में 6 क्रियाय होती है जैसा कि मैंने आपको सटकर्म के बारे में सटकर्म वाले वीडियो में देटेल ने बताया हुआ है कि सटकर्म जो है 3, 6 होती है नेती, दोती, नोली, बस्ती, कपाल भाती और त्राटक इस्छे सुधी क्रिया होती है तो नेती क्या होता है यह नासिका द्वार को साफ हो सुच्छ बनाने की क्रिया होती है इसमें जलनेती, सुत्रनेती आजिका प्रयोग किया जाता है जो दोती होता है या सुच्छी क्रिया की क्रमवार है या मूर सी गुहा तक की तक पूरी अमासे मेने के लिए होती है जो नोली होती है उदर के अंगों की मालिस करती है अमधुन बनाती है गाया नोली बाहने में होता है अमधुनोली जो बस्ती होता है वो बड़ी आत को धोने वो मर्बुत बुनाने में लात्रद होता है जो कपालभाती होता है वो मस्तिस के अगरभाग को पवित्र करने की सांस लेने की ख़िया है अगर त्राटक होता है वो एक बिंदू या वस्तितर नगतार देखने का बयाम होता है सब्सक्राइब करते हैं तो हम सांस लेते हैं उसको पुरोग बोला जाता है जो छोड़ते हैं उसको रेचक बोला जाता है तो यहां पुछ रहाएगी स्वास वाई को कितनी दे तसरी बोगना अच्छा होता है प्रणयाम में तो जितना स्वास भरने में समय लगता है उससे चार गोना जादे समय तक आपको स्वास में स्वास को अंदर लोगना चाहिए योग के किस चरण में ग्यानेंदरी उपर नियंतर किया जाता है तो उस तो प्रत्याहार में जैसे कि योग के आश्चरण होते हैं महाजी प्रतंदरी जो अपने योग सुत्र में योग के आश्चरण होता है जो अस्टांग योग के अद्रुगत आता है यम नियम आसन नियंत्र के लिए किया जाता है। नियंत्र योग नियंत्र के किस चरण में स्वास नियंत्र की साधना की जाती है। तो दोस्तों प्रायाम में स्वास पर नियंत्र किया जाता है। तो दोस्तों यह होता है तो दोस्तों यह होता है समाधी आठमा वाग अपत आठमा चरुम होता है समाधी नेश्ट बस्ति क्रिया कितनी प्रकार की होती है तो दोस्तों यह होता है जल वस्ति पौन वस्ति से पचारन किया नेश्य दोस्तों कि रख्तचाप के उचार ये तू कौन सा आसन लबदायक होता है तिया स्वासन और मयूरासन लबदायक होता है रख्तचाप में स्वासन लबदायक होता है यहां स्वासन लिख गया है स्वासन होगा रत्चाप में सवासन और मयूरासन लाबदायक होगा नेशा किस आसन में सरीर की मुद्रा एक नोर के समान होती है तो वा होती है मयूरासन में नेशा डायविटीज के लिए कौन सा आसन उपयोगी है तो दाविटीज के लिए हलासन, चक्रासन, मस्यासन उपयोगी होता है नेश्टर सुर्ण नमस्कार, गुभुखासन, पस्चिमोतरासन, एमसरवंगासन, ए आसन उपयोगी है तो इस सभी अस्थमा के लिए उपयोगी है नेशे कब्ज तथा और बवासीर के लिए कौन सा आसन उपयोगी होता है तो कब्ज और बवासीर के लिए चक्रासन, धरुरासन, वज्जासन, सर्पासन, अहलासन आसन उपयोगी होता है निश्र रोग के रोगियों को यह कौन सा आशन लागधायक होता है निश्र पेत में बनने वाले गैस के लिए कौन सा आशन उपयोगी होता है तो पेट में बनने वाले गैस के लिए पहुए मुक्तासन, धववासन, चक्रासन उप्योगी होता है नेश्ट होए नोली रथा प्रड़याम के लिए अभिक उप्योगी है तो नौली रता पड़याम के लिए गैस की समस्याओं को दूर करता है यहां पाचन में शहायक होता है नेश्च दमे की रोगी के लिए सटकर्म की कौन सी क्रियाएं सहायक सिद्ध होती है तो दमी की रोगी के लिए धोती, नोली और कपालभाती सहायक होती है। सत कर्व में नेस्ट हुआ खाना खाने के से पहले storm है। तो एक चक्रास्ण जो एक खाना खाने के पहले किया जता है। लेकिं खोना-खोना के बार पूछी região, तो क्या बताएंगी वज्रासन. तीके? नेश्ट है, मानसित तमवाँ को दूर करने इसे समनधित आसन है, तो मानसित तमवाँ को दूर करने समनधित आसन है, प्रायां, सोसन और सर्वांग आसन. नेश्ट है और्थ नेश्ट है और्थ नेश्ट है और्थ नेश्ट है और्थ नेश्ट है और नौली आसन किस प्रकार के व्यक्ति को नहीं करना चाहिए नेश्ट है और्थ नेश्ट है और्थ नेश्ट है और्थ 막 decor करने वाला आसन कौंसा नहीं है तो cha क्रास ढय किया जाता है उसको उसको चक्रासन जो है बैठ के नहीं किया जाता है इसमें आपका सीर एक तरफ रहेगा और पैर जो होता है वो एक तरफ रहेगा ठीक है पैर एक तरफ रहेगा और हाथ ऐसे रहेगा ठीक है एक चक्रासन रहता है नेश्ट है दोस्तो खड़ी वोकर करने वाला कौन सा आसन होता है तो जो नटराज आसन है वहाँ खड़ी वोकर करने वाला आसन है नेश्ट है मुर्गी की तरह दिखने वाला कौन सा आसन होता है तो कुपुट आसन है जो मुर्गी तरह दिखता है नेश्ट है कुंभाका, वीरभद्रासन, उत्कतासन, चंद्रासन, पत्नगुस्तासन, आदिकिस प्रकार के आसन है तो यह सभी के सभी क्या है, खड़े वोकर करने वारे आसन है नेश्ट है, स्वान आसन, मसंद्रासन, पत्मासन, पस्चिमुतनासन, मेरुदन्रासन, सुकासन आदिकिस प्रकार के से करने वाला आसन है तो दोस्तों यहाँ पे आपको यह थ्याय में देना कहिए किसार आसन को पूछा गया है, लेकि आपको इसमें सबसे ज़्यादा आ रहा होगा तो पत्मासन पत्मासन की बारे में तो आपको जानते ही है कि आप बैठ के करने वाला है तो जब यह सभी एक ही तरप के करने वाला आसन है प्रवासन जान रहे हैं थी बैठbirds करने वाला है, सभी बैठ्ट करने वाला होगा, तो यहां आईसे करके आप पहचाँगे उठ्चा करने वाले इसा बिठ्ट करने वाले इस भी आसन है, स्चेमतरासन, सवासन, मसैंद्धा आसन मेश्डा सवासन, हलासन, घुरंगासन अधिकिस प्रकार से करने वाला आसन वैते इस भी लेट कर किया जाता है मेश्डा आथ की लिवारियों के लिए कौई सा आसन अपनाया जाते है तो आथ की भी मेलियों के लिए घरभासन, बला हस्त पलासन, सुरी नमस्कार आधी अपनाया जाता है मेश्व कान के बर्द के निवारव के लिए कौन सा आसन उप्योगी होता है तो सिध्धासन और अध्मस्यंदासन यह सिध्धासन होता है कान के निवारव के लिए नेशा दूस्तों पुराने अस्तमा, खासी, सांस लेने में कर नाई आदी के उप्चार के लिए कौन सा आसन उप्योगी होता है तो यह मस्यावन और सलभासन उप्योगी होता है नेशा अतिसार के उप्चार के लिए कौन सा आसन उप्योगी होता है तो इसे पदमासन और कुटासन उपयोगी होता है अतिसार के लिए नेश्ठ है मस्यासन, सर्वंगासन, सत्वज्रासन किस प्रकार की रोगी के लिए उपयोगी होता है तो यह मस्यासन, सर्वंगासन यह हादिया के लिए उपयोगी होता है निर्ठ अलेक्प्रोसी यानि कोड़ को दूर करने के लिए कौन सा आसन उप्योगी होता है तो यह आपका होता है पदमासन, मसिंद्रासन, सिध्धासन ये उनको गुखासन के लिए अच्छा होता है निर्ठ उस आसन को क्या कहते हैं जिसमें सरीर चक्रिय मुद्रा में आ जाते हैं तो उसे चक्रासन कहा जाता है क्या कह जाता है चक्रासन नेश्ध तिद्ध नमक कीरे से मिलता चुलता मुद्रा वाला आसन क्या कहलाता है तो उसे कहते हैं सलभासन नेश्ठ है सर्वांग आशन में सर्स्कृत सब्द सर्वांग का क्या आर्थ है तो इसका आर्थ है सभी आउंग नेश्ठ है भुजंग आशन में किस जंगली जनुर की मुद्रा बनती है तो सर्प जैसी मुद्रा बनती है भुजंग आशन में नेश्ट है वह आसन जो कि ध्यान वा जप के लिए लाबदायक होता है जिसे मृत्यु आसन भी कहा जाता है तो यह है पदमासन दोस्तों मृत्यु आसन तो सवासन को बुला जाता है बड़ यहां भी इसको दिया है लेकिन ध्यान अजब ये की पॉइंट हाग के लिए ध्यान जब के लिए इसा पदमासान लोग करते हैं तो ये ध्यान रखेगा नेशब पदमासान ये पद का साथिक अर्थ है कमल नेशब है ग्रीज के लोग किस सिधान्त में विश्वास करते थे तो वह स्वस्थ सरीर में इस स्वस्थ मस्तिस रहता है इस बात में विश्वास करते थे और इस बात को कहें हैं और अस्तुरे नेशब प्राहर जो संस्कित सब्द है जिसका साथिक अर्थ क्या है आवंस्यक्स सक्ति प्राहां ही तो आवंस्यक्स सक्ति है इसका संस्कित सब्धा है इसका आर्थ है आवंस्यक्स सक्ति नेशा सरी में रहने वाली आवंस्यक्स सक्ति को उतप्रेद करना यों सारी सक्ति को नियमित यों संदलित ब्राना किसके उद्धे से हैं इससे भी प्रायान के उर्देश से हैं दूसरों प्रायान का मतल ही होता है सासों पर नेत्रे करना सास केरी जो वायू है ऑक्सिजन है प्राय वायू है वो हमारी आस्याफ सकती है उसके बिना कोई भी जूइत नहीं हो सकता उसी को लियुमित और संदुलित किया जाता है परयान के दुराद नेश्चा आसन के इनकिन मुद्राओं में किया जाता है तो दूसर आसन लेट कर भी किया जाता है, बैट कर भी किया जाता है खड़े होकर भी किया जाता है नेशा योग करने के लिए सबसे सही और आदस समय कौन सा होता है तो हमेशा प्रात्यकाल ही सबसे आदस समय होता है नेशा इंद्रियों को बस करने वाला योग कौन सा है तो होता है प्रत्याहार नेशा मन को सुकंत्र रखने वाला योग कौन सा है है यह होता है मंत्र योग ने शाच व्यक्ति को जानती हुए बिलत करने वाला योग कोन है तो वह होता है लय योग यहां भक्ति योग दे दिया है ठिक है लय यो होगा नेश्ट है मन को पवित्र करने वाला करने वे तुक्य आवस्यक है तो प्रायान आवस्यक है नेश्ट है पुरानी कभी के अवच्चार है तो उप्योगी आसन है तो हल आसन आवस्यक है प्रानी कभी कुद्र करने के लिए नेश्ट है योगी मसंद्र की देन है तो यह है मसंद्र आसन नेथवा हनुमान आसन किसे कहते हैं तो भी आसन को हनुमान आसन बोला जाता है नेथवा टीवी वा दमा की रोगी को लिए कौन सा आसन उप्योगी होता है तो स्रीस आसन और स्रावान जासन तेली दमा के लिए उप्योगी होता है मेरत वा आभी चैन्द वाली मुद्रा वाला आसन है तो मस्यंद्र आसन है जर्ट है किस आसन के तीन अच्छर सीव, इंड, दधा, सुक्र, ग्रा के दो तक है तो यह है सल्भासन यह तीन अच्छर, सीव, इंड, आसुक्र के दो तक है मेरत रख्त की असुदिता को दूर करने के लिए उप्योगी आसन है तो जो रख्त की असुदिता होती है उसको दूर करने के उप्योगी आसन है कुकुटासन और सीशासन क्या है कुकुटासन और सीशासन मेफ्ठायोग के आठ चेड़ों में समाजिक अनुसासन के नाम से जाना जाता है तो यम जो है समाजिक अनुसासन के नाम से जाना जाता है इसके अंतरवत सत्य अहिसा अस्ते ब्रंचर अपरिग्रह आता है यह पांग चीज़े तो दोश्तो आज के लिए बस इतना ही आगोग की सब्सक्राइब करेंगे यह विजिए आप तक पहुंचता रहेगा तो मेरते हैं नेफ्ट वीडियो में तब तक करेंगे करेंगे